Hello everyone and welcome to the channel of KV Teachers Guild. So students, today in this video we are going to do the last chapter of class 3rd English, which is the Ship of the Desert. आखिरी चैप्टर है ये आपका, थोड़ा सा लेंदी है इसलिए ये जो वीडियो है आपकी ये सिर्फ एक्सप्लेनेशन, वर्ड मीनिंग और रीडिंग की ही होगी। एनसीईआरटी के जो क्वेश्चन आंसर्स है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके बाद आपकी वर्कशीट और क्विज की वीडियो आएगी, उनको आप मिस ना करें। उसके लिए ज़रूरी है वीडियो के नीचे राइट साइड में रेड कलर से लिखा होगा सब्सक्राइब, उस पर टैप कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वर्ड मीनिंग से शुरू करते हैं, जिससे कि जब ये चैप्टर में वर्ड्स यूज हो तो आपको इनके मतलब पता हो। फर्स्ट वर्ड है फ्राउनिंग। फ्राउनिंग मतलब होता है त्योरी चढ़ा हुआ। आपने देखा होगा कई बार आईज आप ऊपर करके माथे पर झुर्रियाँ ले आते हैं, उसको कहते हैं फ्राउन करना। अक्रॉस, अक्रॉस मतलब होता है आर पार, अक्रॉस द रिवर आप कई बार यूज करते हैं, across the jungle and all. Bother, bother करना मतलब परेशान होना किसी चीज़ से। डिसडेन, डिसडेन मतलब होता है किसी के डिसरिस्पेक्ट करना, तिरस्कार करना किसी का। वंडरिंगली, ये सारे आपके चैप्टर में यूज होने वाले हैं वर्ड्स, इसलिए मैं बता रही हूँ पहले ही। वंडरिंगली मतलब होता है आश्चर्यचकित होकर, जब आप किसी चीज़ के लिए वंडर होते हैं। थिक, थिक मतलब मोटा, ये तो ईजी है। पैडेड, पैडेड मतलब होता है गद्देदार। थॉर्न, थॉर्न मतलब कांटे होता है। प्रिक, प्रिक करना मतलब चुभना। प्राउडली मतलब गर्व से, जब आप अपने ऊपर प्राउड फील करते हैं। तो ये वर्ड्स हैं, एक बार पॉज कर लीजिए वीडियो, एक बार फिर से रीड कर लीजिए। बता देती हूँ जो दो तीन न्यू वर्ड्स हैं। फ्राउनिंग आपके लिए नया है, त्योरी चढ़ाना, बॉदर नया है, डिसडेन नया है, पैडेड न्यू वर्ड है, प्रिक हो सकता है न्यू हो, बाकी तो प्राउड एंड अक्रॉस ये तो आप पहले भी पढ़ चुके हो, वंडर, थिक एंड ऑल। तो इनको एक बार देख लीजिए। चलिए अब चैप्टर की रीडिंग शुरू करते हैं। The ship of the desert, रेगिस्तान का जहाज। लायन, देखिए ये थोड़ी सी प्ले मेथड में है। प्ले में क्या होता है, हर जितने भी आपके कैरेक्टर्स हैं उनके डायलॉग्स होते हैं। दो ही कैरेक्टर है इसमें, एक कैमल है, एक लायन है। आप चाहो तो इसको अपनी क्लास में परफॉर्म भी कर सकते हैं। तो लायन कहता है रोरिंग, रोरिंग मतलब रोर करता हुआ, दहाड़ता हुआ कहता है, हु आर यू, तुम कौन हो। Camel looking down at the lion, आप जानते हैं कैमल बहुत लंबा होता है, तो लायन को देखने के लिए उसे नीचे देखना पड़ रहा है, तो कैमल नीचे देखता है, वो कहता है I am the ship of the desert, मैं तो शिप ऑफ द डेजर्ट हूँ, रेगिस्तान का जहाज हूँ। हु आर यू, तुम कौन हो। ऐसा शायद इसलिए हुआ होगा क्योंकि आप जानते हैं कैमल जो है वो डेजर्ट में रहता है, रेगिस्तान में रहता है, और जो लायन है वो जंगल में रहता है। तो हो सकता है दो जानवर कभी आपस में मिले ना हो, पहली बार मिले हैं तो एक दूसरे से पूछ रहे हैं अरे ये कौन है, तुम कौन हो, मैं जंगल, वो सॉरी मैं शिप ऑफ द डेजर्ट हूँ, तुम कौन हो। लायन कहता है डोंट यू नो मी, क्या तुम मुझे नहीं जानते। I am the king of the forest, मैं जंगल का राजा हूँ। जंगल का राजा को कोई नहीं जानता, बताइए। अब ये क्यों जानेंगे, तो जंगल में रहते ही नहीं है। कैमल आर यू, अच्छा क्या तुम सच में जंगल के राजा, ओ आई सी, अच्छा। लायन फ्राउनिंग, लायन को अब गुस्सा आता है, वो तोरी त्योरी चढ़ा लेता है, जो माथे पर शिकन आ जाती है, ये कहता है तो कहता है you call yourself the ship of the desert, तुम अपने आप को रेगिस्तान का जहाज कहते हो। How can you be a ship, तुम एक जहाज कैसे हो सकते हो? You are an animal, तुम तो एक जानवर हो। एक जानवर एक जहाज कैसे हो सकता है? जहाज तो एक मशीन होती है जो पानी पे चलती है, तुम हो एक जानवर, तुम अपने आप को जहाज क्यों कह रहे हो? ये लायन कहता है। देखिए दोनों बड़े अच्छे से बात कर रहे हैं, क्वेश्चन आंसर चल रहा है। तो कैमल कहता है स्माइलिंगली, स्माइल करता हुआ, मुस्कुराता हुआ कहता है सो I am, हाँ मैं हूँ, जानवर हूँ मैं, बट लेकिन people call me ship of the desert, लेकिन लोग मुझे Ship of The Desert भी कहते हैं। I can walk across the desert even on hot afternoon, बहुत गर्म अगर दोपहरी है तो भी मैं क्या कर सकता हूँ, वॉक अक्रॉस कर सकता हूँ, आर पार जा सकता हूँ। किसके? डेजर्ट के। रेगिस्तान आप जानते हैं में रेत बहुत ज़्यादा होती है रेगिस्तान में, और जब उस पर सूरज की किरणें पड़ती है तो वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, आप उसके उसके ऊपर पैर भी नहीं रख सकते, अदरवाइज पैरों में छाले पड़ जाएंगे, इतनी ज़्यादा गर्म रेत होती है। तो वो कहता है कि अगर बहुत हॉट आफ्टरनून भी है तो भी मैं उसमें आराम से चल सकता हूँ। The sand Burns, जो सैंड है, जो रेत है, वो जल रही होती है, but it doesn't bother me, लेकिन मुझे उससे कोई परेशानी नहीं होती। लायन कहता है I can't believe it, मुझे तुम्हारे ऊपर विश्वास नहीं है, इतनी गर्म उस पर कोई कैसे चल सकता है। कैमल कहता है can you walk across a desert, क्या तुम एक डेजर्ट के आर पार जा सकते हो? लायन ब्लिंकिंग करता हुआ कहता है, आंख को ब्लिंक करता हुआ, झपकता हुआ कहता है नो I can't, नहीं मैं तो नहीं जा सकता, but I can run in the forest, लेकिन मैं जंगल में दौड़ सकता हूँ। मैं डेजर्ट में, रेगिस्तान में तो नहीं जा, चल भी नहीं सकता, लेकिन जंगल में मैं दौड़ सकता हूँ। कैमल विद डिसडेन, उसको एक तरीके से, अ, डिसरिस्पेक्टफुली उसको कहता है अब, every animal can do that, अरे इसमें क्या बड़ी बात है, ये तो कोई भी कर सकता है, हर एक जानवर ये कर सकता है, जंगल में दौड़ना तो कोई भी कर सकता है, लेकिन I alone, मैं अकेला हूँ, कैन रन ऑन सैंड, जो कि रेत पर दौड़ सकता हूँ। रेत पे जब दौड़ते हैं आप जानते हैं, जा-, पैरों जो है जानवरों के हो चाहे ह्यूमन बीइंग के हो, पैर बहुत अंदर तक चले जाते हैं, चलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है, आपको पता होगा अगर आप कभी चले हैं तो। I can run on sand at 25 kilometres an hour, मैं सैंड के ऊपर 25 किलोमीटर पर आवर, एक घंटे में 25 किलोमीटर जो है वो दौड़ सकता हूँ। लायन वंडरिंग, लायन जो है उसको वंडर होता है, वो आश्चर्यचकित होता है और वो पूछता है how can you do that, तुम ऐसा कैसे कर लेते हो, रेत पे कैसे इतनी तेज से दौड़ लेते हो। कैमल कहता है लुक एट my feet, ये देखो मेरे पैर देखो, they are thick and padded, वो कितने मोटे और गद्देदार पैर हैं मेरे। The hot sun does not burn them, जो गर्म धूप जो है वो मेरे पैरों को जलाती नहीं है क्योंकि बहुत मोटे और बहुत ज़्यादा गद्देदार है, ऊपर तक फील नहीं होता। लायन कहता है my feet are padded too, मेरे पैर भी तो गद्देदार है देखो।
ये देखिए यहाँ पर ये दिखा रहा है अपने पैर और कह रहा है कि थॉर्न्स don't prick them, मेरे पैरों को जो कांटे हैं वो चुभते नहीं हैं। And I can run 80 kilometres an hour, और मैं इतना तेज़ दौड़ता हूँ कि एक घंटे में 80 किलोमीटर दौड़ सकता हूँ। कहने का मतलब है जंगल में बहुत तेज़ी से दौड़ सकता है क्योंकि जंगल में कांटे होते हैं, अलग-अलग तरीके के पेड़ होते हैं, उसके पैरों में वो नहीं चुभते हैं क्योंकि लायन के पैर भी पैडेड हैं। कैमल कहता है दैट इज़ ट्रू, ये बात सही है, you can run 80 kilometres an hour in the forest, तुम 80 किलोमीटर फॉरेस्ट में दौड़ सकते हो, लेकिन can you run even a mile on the hot sand, क्या तुम गर्म धूप में, गर्म सैंड के ऊपर, गर्म रेत के ऊपर एक माइल भी दौड़ पाओगे? लायन कहता है मे बी नॉट, हो सकता है मैं ना दौड़ पाऊँ, लेकिन वो कह ही रहा होता है कोई बात, तो कैमल उसको इंटरप्ट करता है। इंटरप्ट करना मतलब होता है बीच में टोकना, वो बीच में उसको टोकते हैं, टोकता है और कहता है and you can't live without water for a week, can you? और एक और बात, तुम एक हफ्ते तक पानी के बिना जिंदा भी नहीं रह सकते, एक हफ्ता, कैन यू, रह सकते हो क्या? तो लायन कहता है नो आई कांट, नहीं बिल्कुल भी नहीं, I need water every day, मुझे तो रोज़ पानी चाहिए। बट डोंट टेल मी, लेकिन मुझे ये मत कहना अब, you can live, you can do without water, कि तुम बिना पानी के भी रह सकते हो। लायन कहता है मैं तो नहीं रह सकता, मुझे तो रोज़ चाहिए, लेकिन तुम अब ये मत कहना कि तुम बिना पानी के रह सकते हो। तो कैमल कहता है येस I can, हाँ मैं रह सकता हूँ। There are no rivers और lake in the desert. Desert रेगिस्तान में आप जानते हैं रेत ही रेत होते हैं, और रेत होने का कारण ही ये है कि पानी की बहुत कमी है वहाँ पर। तो वो कहता है वहाँ, अ, डेजर्ट में ना तो कोई रिवर होती, नदी होती, ना ही लेक होती है, कोई झील होती है। But that does not bother me, लेकिन मुझे उससे भी कोई परेशानी नहीं है। बॉदर करना परेशान होना। I can drink 200 bottles of water at a time, मैं एक बार में 200 बॉटल्स पानी पी सकता हूँ। जहाँ पे यानी कि कैमल को पानी मिलता है वो एक ही बार में पी लेता है, फिर वो कई दिनों तक बिना पानी पिए रह सकता है। तो कितनी बॉटल्स? 200 बॉटल्स पानी वो एक बार में पी लेता है। तो लायन कहता है रियली, सच में? You must have a big stomach, तुम्हारा तो स्टमक जो पेट जो है वो बहुत बड़ा होगा, तो 200 लीटर पानी एक, 200 बॉटल पानी तुम एक साथ पी लेते हो। कैमल अब प्राउडली गर्व से कहता है yes I have a big stomach, हाँ मेरा स्टमक बहुत बड़ा है। I can store water for a week, मैं पानी उसमें एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकता हूँ। I can store food for 2 weeks, और फूड तो मैं 2 हफ्ते के लिए स्टोर करके इकट्ठा करके रख सकता हूँ। कहने का मतलब है कैमल एक हफ्ते बिना पानी के रह सकता है और 2 हफ्ते बिना खाने के रह सकता है, अगर आप उसको एक बार पेट भर खाना दे दो, एक्स्ट्रा खा लेता है एक ही बार में। Lion showing a lot of interest, अब लायन को उसकी बातों में बहुत इंटरेस्ट आने लगता है, बहुत मज़ा आने लगता है। वो कहता है do you store food in your stomach, क्या तुम अपने पेट में खाना भी अपने पेट में स्टोर करते हो, बचा के रखते हो? तो कैमल कहता है नो I don't, नहीं नहीं ये मैं नहीं करता। I store it in my hump, मैं इसको अपने हम्प में स्टोर करता हूँ। देखिए हम्प क्या होता है, एक सेकेंड, कैमल की एक प्रॉपर पिक्चर नहीं है, ये रही। ये जो ऊपर है, ये जो ऊपर उठा हुआ पार्ट होता है कैमल का, इसको हम्प कहते हैं। और इसमें क्या करता है, उसका खाना स्टोर होता है। आप देखना कभी अगर लायन का कैमल बहुत दिनों तक भूखा होगा तो उसका हम्प सिकुड़ जाता है, लेकिन आप उसको खाना दे दो तो उसका हम्प बड़ा हो जाता है, क्योंकि वो खाता है और इसमें स्टोर कर लेता है। फिर आप उसको कई दिनों तक खाना मत दो, वो इसी में जो स्टोर्ड एनर्जी है उसी को यूज़ कर लेता है। I eat a lot of food, मैं बहुत ज़्यादा खाना खा लेता हूँ एट वन टाइम, एक बार में। Then I don't need to eat for a fortnight. Fortnight का मतलब होता है फोर्टीन नाइट्स, कहने का मतलब है पंद्रह दिन के टाइम को फोर्टीन नाइट्स या फिर फिफ्टीन डेज, आप कुछ भी कह लीजिए, पंद्रह दिन के टाइम को फोर्टनाइट कहते हैं। तो वो कहता है कि उसके बाद मुझे एक फोर्टनाइट तक, पंद्रह दिन तक खाना ही नहीं चाहिए। लायन, दैट्स इंटरेस्टिंग, ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मज़ेदार बात है। But what do you eat, लेकिन तुम खाते क्या हो? कैमल कहता है आई ईट लीव्स, मैं पत्तियाँ खा लेता हूँ। But there are no tree in the in a desert, लेकिन डेजर्ट में तो आप जानते हैं पेड़ ही नहीं होते तो पत्तियाँ कहाँ होंगी। लायन पूछता है what do you eat there, तो फिर तुम वहाँ पर क्या खाते हो? तो कैमल बताता है there are thorny bushes, thorny मतलब कांटेदार, बुशेस मतलब झाड़ियाँ, वहाँ पर कांटेदार झाड़ियाँ होती है इन द डेजर्ट, डेजर्ट में। आई ईट द थॉर्न्स, मैं जो कांटे हैं वही खा लेता हूँ। The thorns don't prick my thick tongue, thorns जो हैं वो प्रिक नहीं करते हैं, चुभते नहीं हैं मेरी मोटी टंग में। टंग मतलब होता है जीभ, यानी कि जो आ, कैमल है उसकी जीभ भी, उसकी टंग भी थिक है पैरों की तरह, और कांटे उसमें भी नहीं चुभते। लायन कहता है हाउ फनी, ये तो बहुत ही फनी है। तो कैमल कहता है mister king of the forest, जंगल के राजा, please come with me to the desert, आओ मेरे साथ डेजर्ट चलो। लायन कहता है no I would better not, नहीं नहीं अच्छा होगा कि मैं ना जाऊं। I can't walk on burning sand, ना तो मैं जलती हुई सैंड पे वॉक कर सकता। आई कांट स्टोर फूड, ना मैं खाना स्टोर कर सकता, and water, and I can't eat thorns, और मैं तो थॉर्न्स भी नहीं खा सकता। Good bye and good luck mister ship of the desert, bye bye and good luck ship of the desert को। काफ़ी अच्छी स्टोरी थी और थोड़ा सा आपके जीके के पर्सपेक्टिव से भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और ये किसने लिखी है? एस के राम जी ने। राइटर का नाम भी आप याद रखिएगा। होपफुली पूरा चैप्टर आपको क्लियर होगा, वर्ड मीनिंग अच्छे से समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसमें हम इसके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। So thank you so much students and wait for next video to come.